हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। आज हम बना रहे हैं सावन स्पेशल बहुत ही टेस्टी मिठाई और पेड़ा। आप लोगों के साथ आज हम चार तरह की रेसिपी शेयर कर रहे हैं। इस तरह से आप लोग दानेदार लड्डू और पेड़े घर पर बना के तैयार कर सकते हैं। बहुत ही कम सामान में हलवाई जैसे दानेदार लड्डू और पेड़े बन के तैयार होंगे। तो आज की रेसिपीज आप लोगों को अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। जो लोग चैनल पर नए हों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी तरह की मेरी नई नई रेसिपी देखने के लिए बेल आइकन को भी ऑन करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट ज़रूर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएंगे Nariyal peda. यह पेड़ा है जो इन पेड़ों को हम व्रत में भी खा सकते हैं। बहुत ही लाजवाब और बहुत ही सस्ते में बनने वाली रेसिपी है। तो पेड़ों को बनाने के लिए पहले यहाँ पर हम चीनी को कैरमलाइज करेंगे। तो यहाँ पर मैंने यह एक कटोरी चीनी को इस तरह से कैरमलाइज किया है। इसमें हम डाल देंगे एक कटोरी दूध। दूध डालने के बाद हम अच्छे से इसको मिलाएंगे। इस तरह से जब दूध और चीनी हो जाएगी तो यहाँ पर फ्लेवर के लिए हम डाल देंगे रोज़ वाटर। जो भी आपको अच्छा लगे आप यहाँ पर इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पर हम डाल देंगे यह नारियल का पाउडर। तो यहाँ पर मैंने दो कटोरी नारियल का पाउडर है जो डाल दिया है। जब हम चीनी को कैरमलाइज करके कोई भी मिठाई बनाते हैं तो बहुत ही अच्छा इसका कलर भी आता है और बहुत ही अच्छा इसका फ्लेवर भी आता है और बहुत ही जल्दी बनने वाली है पेड़े की रेसिपी है। तो यहाँ पर डो है जो एकदम से ड्राई हो चुका है, तो हम अपने पेड़े बना लेते हैं। पेड़ों को हम इस तरह से थोड़े रोल में करेंगे, उसके बाद हम हाथ से इस तरह से इसको थोड़ा चपटा करते हुए इसको पेड़े की शेप में बना सकते हैं। आपके पास यदि मोल्ड हो तो आप मोल्ड से भी बना सकते हैं, नहीं तो इस तरह से मेरी तरह हाथ से ही बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे Nariyal peda बन के तैयार हो चुके हैं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो को हम बना के आप लोगों को दिखा रहे हैं। तो आप लोग वीडियो को पूरा वॉच करें, जिससे आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाएगा कि मैं किस तरह से किस रेसिपी में क्या-क्या सामान डाल रही हूँ। तो अब हम बना रहे हैं यहाँ पर अपने बहुत ही टेस्टी चूरमा लड्डू। तो चूरमा लड्डू बनाने के लिए यहाँ पर हम सबसे पहले बेसन को छान के तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने यह ढाई सौ ग्राम बेसन को छान लिया है। इसमें छोटे मोटे जो कड़ होंगे वह निकल गए हैं। अब यहाँ पर हम डाल देंगे रवा। तो यहाँ पर मैंने एक कप सूजी डाल दी है। उसी के साथ यहाँ पर दो चम्मच घी डालने के बाद दोनों चीज़ों को हमें अच्छे से हाथ से इस तरह से रब करते हुए मिला देंगे। इसमें हमने जो सूजी डाली है, सूजी के कारण बहुत ही अच्छे दानेदार हमारे लड्डू बन के तैयार होंगे। यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते जाएंगे और इसका हमें एकदम टाइट आटा लगा के तैयार करना है। इस तरह का आटा लग चुका है। अब हम इसकी लोइयाँ निकाल लेते हैं। बहुत ही सिंपल तरीका है। इस तरह से कम घी में हम बहुत ही जल्दी से लड्डू बना के तैयार कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम पूड़ी की तरह इसको बेल के तैयार करेंगे। इस तरह से बेलने के बाद इसको हम फ्राई करना है। तो चलिए इसको हम फ्राई कर लेते हैं। मीडियम आंच पर इनको हमें फ्राई करना है।
बहुत ही टेस्टी हमारे चूरमा लड्डू बनते हैं और बहुत ही जल्दी से बन जाते हैं, बहुत ही कम घी में बनते हैं और इन लड्डुओं को आप लोग किसी भी फेस्टिवल पर बना के खा सकते हैं। तो बस इसी तरह से सारी पूड़ी मैंने फ्राई कर ली हैं। तो चलिए इन पूड़ियों को हम इस तरह से हाथ से थोड़ा क्रम्बल करेंगे, फिर उसके बाद हम ग्राइंडिंग जार में डालेंगे और इसको हम अच्छे से पीस लेंगे। इस तरह से पल्स मोड पर चलाते हुए इसको हम पीस के तैयार करेंगे। देखिए इस तरह का चूरमा है जो बन चुका है, इसको किसी खुले बर्तन में डाल देंगे। बहुत ही अच्छा चूरमा बन के तैयार हुआ है, एकदम दानेदार बना है। तो चलिए अब हम इसके लिए चाशनी बनाएंगे। तो पहले हम उसी कढ़ाई में यहाँ पर एक चम्मच घी डाल के ड्राई फ्रूट हैं जो इनको थोड़ा हमें अच्छे से रोस्ट कर लेना है, जिससे अच्छी क्रंची हो जाएंगे और बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी इसमें। अब हम इसमें डाल देंगे अपना चूरमा। चूरमा को हमें थोड़ी देर तक मीडियम आंच पर अच्छे से भूनना है, जिसमें इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी और इसका थोड़ा ही कलर चेंज होगा। इसमें थोड़ा बहुत जो भी कच्चापन होगा वह निकल जाएगा। थोड़ी देर तक इसको अच्छे से भून लिया है मैंने। अब इसको हम किसी बर्तन में निकाल देंगे। अब हम इसके लिए बनाएंगे चाशनी। तो इन लड्डुओं को बनाने के लिए आज हम चीनी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, मिश्री का इस्तेमाल करेंगे। यह धागे वाली मिश्री है, इसमें हम डाल देंगे आधा गिलास पानी। लगभग यहाँ पर मैंने यह एक कटोरी पानी डाला है, एक कटोरी यहाँ पर मैंने मिश्री ली थी, यह एक पाव मिश्री है। इस तरह से देखिए इसमें एक तार बनने लगा है, एक एक ड्रॉप गिर रही है, मतलब चाशनी है जो एक तार वाली बन चुकी है। तो बस यहाँ पर जैसे ही चाशनी एक तार वाली होगी तो उसमें हम अपना जो हमने चूरमा बना के तैयार किया है उसको डाल देंगे और इसको हम अच्छे से मिला देंगे। इस तरह से बेसन चूरमा के लड्डू हैं जो आप लोग बहुत ही जल्दी से बना सकते हैं। घर के ही बेसन से इसको बनाया है। यहाँ पर हम फ्लेवर के लिए डाल देंगे कूट के इलायची। इस तरह से हम कूट के इलायची का पाउडर बना के डालते हैं तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। आपके पास बारीक वाला बेसन हो और आप लोगों को दाने वाले besankeladdu बनाने हो तो आप यहाँ पर इसी तरह से बनाइए। एक ही कप मैंने इसमें सूजी डाली और बहुत ही दानेदार हमारे लड्डू बन के तैयार हो गए। तो बस इसी तरह से हम सारे लड्डू हैं जो बना के तैयार करेंगे। तो लीजिए हमारे बेसन चूरमा के लड्डू हैं बन के तैयार हो चुके हैं। अब मैं आप लोगों को इनका टेक्सचर दिखा देती हूँ। बहुत ही दानेदार दिख रहे हैं, बहुत ही अच्छे लड्डू बने हैं। बहुत ही सिंपल तरीका है बनाने का। तो देखिए बहुत ही दानेदार बने हैं। इस तरह से लड्डू बनाइए, खाइए और इनको महीनों तक आप लोग स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो देखते हैं।
तो अब हम बना रहे हैं यहाँ पर मावा, बेसन और सूजी के सुपर टेस्टी हलवाई जैसे लड्डू। तो चलिए इन लड्डुओं को भी हम देख लेते हैं किस तरह से बना रहे हैं। तो यहाँ पर एक बड़ी सी परात में हम लेंगे यहाँ पर सूजी। तो यहाँ पर दो कटोरी मैंने सूजी ली है। अब यहाँ पर दो कटोरी डाल देंगे बेसन और दोनों चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। अब यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका टाइट आटा लगा के तैयार करना है। इस तरह का आटा लग चुका है। अब इसकी हम छोटी लोइयाँ हैं जो निकाल लेंगे। हाथ में थोड़ा घी लगाएंगे हाथों को साफ़ करके, क्योंकि जो बेसन है वह हाथ में चिपक जाता है, तो हाथ को पहले साफ़ कर लें, उसके बाद इसकी लोइयाँ निकालेंगे। इस तरह यह तरीका भी बहुत ही अच्छा है लड्डू बनाने का। और इसमें हम मावे का इस्तेमाल करेंगे तो बहुत ही अच्छा इसका भी फ्लेवर आएगा। इस तरह से छोटी छोटी सी लोइयाँ लेंगे और हाथ से ही इसको थोड़ा चपटा करेंगे। हाथ में थोड़ा घी या तेल लगा के इसको इस तरह से चपटा करेंगे। तो चलिए इनको हम फ्राई कर लेते हैं। इस तरह से इनको हम फ्राई करेंगे क्योंकि यह पतली हैं तो बहुत ही जल्दी से फ्राई हो जाती हैं और कढ़ाई में एक बार में जितनी आए उतनी डालकर इनको एकदम सुनहरा होने तक इनको फ्राई करेंगे। तो चलिए इनको भी हम पीस के तैयार करेंगे। इनका भी हमें चूरमा बनाना है। इस तरह से इसका भी चूरमा बन चुका है। इसको भी हम किसी खुले बर्तन में निकाल लेंगे। अब हम इसके लिए बनाएंगे चाशनी। तो पहले इसमें हम मावा डाल देंगे। तो यहाँ पर हम उसी कटोरी से दो कटोरी मावा डाल के इसको अच्छे से मिला देंगे। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा इसमें हमने जो मावा डाला है। अब हम बना रहे हैं इसके लिए चाशनी। तो यहाँ पर दो कटोरी हम डाल देंगे चीनी और एक कटोरी पानी डालेंगे और चीनी जैसे ही घुलेगी तो हमारी एक तार वाली चाशनी है जो बन के तैयार हो जाएगी। फ्लेवर के लिए यहाँ पर कूट के इलायची को डाल देंगे और यहाँ पर फ्रूट कलर डाल देंगे। आपको अच्छा लगे तो डालिए। यहाँ पर मैंने फ्रूट कलर डाल दिया है और चाशनी को चाहो तो इस तरह से चेक कर सकते हैं। एक तार इसका बनने लगा है। तो गैस की फ्लेम करेंगे बंद और यहाँ पर जो हमने चूरमा बनाया है उसको बड़ी परात में डाल लेंगे और बीच में इस तरह से जगह बना के और चाशनी यहाँ पर डाल देंगे। चाशनी डालने के बाद इसको हम अच्छे से इस तरह से मिलाएंगे तो बहुत ही टेस्टी दानेदार हमारे लड्डू बनेंगे और इनमें जो हमने कलर डाला है उसके कारण यह लड्डू और भी अच्छे लगते रहे। जैसे मोतीचूर के लड्डू होते हैं वही उसी तरह का यह लड्डू बनने के बाद दिखता है। इसका फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा आता है। तो लीजिए हमारा एक और लड्डू बन के तैयार हो चुका है। इसमें हम थोड़े इस तरह से काजू लगा देंगे। तो बस इसी तरह से हम सारे लड्डू बना के तैयार करेंगे। तो लीजिए हमारे बेसन मावा Suji ke laddu बन के तैयार हो चुके हैं। तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइए कि यह रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो को देखते हैं।
नेक्स्ट वीडियो में हम बनाएंगे यहाँ पर यह पेड़ा। यह पेड़े अभी बहुत ही जल्दी बन जाते हैं और बहुत ही सस्ते हैं बनते हैं और खाने में बहुत ही लाजवाब लगते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पेड़ा बनाने के लिए यहाँ पर एक कप डाल देंगे रवा, इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच दूध की मलाई। यहाँ पर पुरानी या ताज़ी जो भी मलाई हो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और मीडियम आंच पर हमें सूजी को अच्छे से भूनना है, बस इसका कलर चेंज नहीं करेंगे। सूजी है जो अच्छे से भुन चुकी है। अब इसमें हम डाल देंगे नारियल का पाउडर। तो यहाँ पर हम एक कप नारियल का पाउडर डाल देंगे। नारियल को भी थोड़ी देर तक हम सूजी के साथ अच्छे से भूंज लेंगे। दोनों चीज़ें अच्छे से भुन चुकी हैं तो इसमें हम डाल देंगे चीनी। चीनी यहाँ पर अभी डालेंगे, जिससे चीनी है जो कैरमलाइज होगी तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। इसी के साथ यहाँ पर मावा भी डाल देंगे। आपके पास मावा ना हो तो आप यहाँ पर मिल्क पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों को डालने के बाद अच्छे से मिलाएंगे। अब इसमें हम डाल देंगे उसी कप से एक कप दूध। सिर्फ एक कप दूध का ही इस्तेमाल करेंगे और मीडियम आंच पर इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाते हुए इसके एकदम डो के फॉर्म में आ जाएगी, एकदम चिकना हो जाएगा इस तरह से। जैसे ही यह डो के फॉर्म में आएगा तो गैस की फ्लेम करेंगे बंद और इसको किसी थाली में निकाल लेंगे, जिससे यह ठंडा हो जाएगा और हम इसके पेड़े बना सकते हैं। तो यहाँ पर इसको हम थाली में निकाल लेंगे। अब इसके पेड़े बनाना शुरू करेंगे। तो देखा आप लोगों ने, बहुत ही सस्ते में हम घर पर ही हलवाई जैसी मिठाइयाँ हैं जो घर पर बना सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरह से एक पेड़ा बनाएंगे और इसको अंगूठे की सहायता से थोड़ा चपटा कर देंगे। तो बस इसी तरह से सारे पेड़े हमने बना लिए। इनको थोड़ा हमने डेकोरेट कर दिया है टूटी फूटी और काजू से। यह पेड़ा खाने में भी बहुत अच्छे लगते हैं और इनको जो बनाने का तरीका है आप लोगों ने देख ही लिया है। तो रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी है प्लीज़ ज़रूर बताइए। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो देखते हैं। तो यह रेसिपी है बहुत ही दानेदार हमारे यह Suji ke laddu हैं। इन लड्डुओं को आज हम बनाएंगे बिना चाशनी के ही। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सूजी पेड़ा बनाने के लिए सबसे पहले हम चीनी का बनाएंगे पाउडर। तो यहाँ पर ग्राइंडिंग जार में एक कटोरी चीनी डाल दी है। इसमें हम डाल देंगे फ्लेवर के लिए इलायची। तो चीनी के साथ इलायची अच्छे से पिस जाएंगी। तो लीजिए चीनी है जो पिस चुकी है तो इसको हम रखेंगे साइड में। हम गैस पर रखेंगे एक कढ़ाई, इसमें हम डालेंगे मावा, क्योंकि मावे को हमें थोड़ा सॉफ्ट करना है। तो पहले हम मावे को अच्छे से सॉफ्ट करेंगे। यह घर का बना हुआ मावा है तो मावे में से जो घी निकलेगा उसी में से हम अपनी सूजी को भूनकर तैयार करेंगे।
तो यहाँ पर मावा है जो अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है तो उसी कढ़ाई में हम एक कटोरी सूजी है, इसको भी हम थोड़ा भूंज लेंगे। इसका भी हम ज़्यादा कलर चेंज नहीं करेंगे, बस इसका कच्चापन निकल जाए इतना ही इसको हमें भूंजना है। तो सूजी में से अच्छी सी खुशबू आने लगी है। तो इसमें हम डाल देंगे ड्राई फ्रूट, जो भी आपको अच्छा लगे तो आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने इसमें काजू बादाम और किशमिश डाल दिए हैं। तो ड्राई फ्रूट भी सूजी के साथ अच्छे से भुन जाएंगे क्योंकि सूजी बहुत ज़्यादा गर्म होती है। भुनने के बाद जो सूजी का टेक्सचर होता है बहुत ज़्यादा हीट होती है इसमें। तो इन दोनों चीज़ों को निकाल दिया है एक ही बर्तन में। यहाँ पर मैंने मावा भी निकाल दिया था पहले उसी में, इसमें हमने सूजी को भी निकाल के अच्छे से इसको मिला देंगे। अब इसमें हम डाल देंगे पिसी हुई चीनी का पाउडर। इस तरह से आप लोग एक बार लड्डू बनाकर देखिए, बहुत ही लाजवाब लड्डू बन के तैयार होते हैं। और इन लड्डुओं को आप लोग महीनों तक स्टोर करके रख सकती हैं। लड्डू हैं जो ख़राब नहीं होते हैं। और इनको बनाने का जो तरीका है तो आप लोगों ने देख ही लिया है कितना आसान है इनको बनाना। तो इस तरह से अब इनके हम लड्डू बना सकते हैं। यहाँ पर सिर्फ दो चम्मच दूध की मलाई का इस्तेमाल किया है मैंने और हमारे जो लड्डू हैं एकदम दानेदार बन के तैयार हुए हैं बिना चाशनी के ही। तो इस तरह से सारे लड्डू मैंने बना लिए हैं। तो देख सकते हैं बहुत ही लाजवाब हमारे लड्डू बने हैं। तो इनको तोड़कर मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, इनका टेक्सचर देखिए एकदम दानेदार आया है। तो इस तरह से रक्षाबंधन पर आप लोग घर पर ही मिठाइयाँ बनाइए, खाइए। और आज की रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।